हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं संख्या ये दिनांग 15-3-24 के अंतरगत ये पंचयायत सहायक एकाउंटेट कम डाटा इंट्री ऑपरीटर के पद परचायन हितु निम्नांग के दियो कुताबा विवरण के अनुसार आविदन पत्र योग अब बैर्तियों से अमंत्रित किये जाते हैं कुल पदों की संख्या 4831 है लेकिन यह 4831 जो पाद है यह पूरे यूपी की सभी जगाए है और अगर आप अपने जगाए का देखना चाते हैं तो उसके लिए मैं आगे बताऊंगा कि आपके ग्राम में यह जगा खाली है या नहीं हो है कैसे देखेंगे सबसे पहले हम फॉम भनना सी के लिते हैं तो किस तारीक को आपको फर्म जमा करना है तो ग्राम पंचयात द्वारा पंचयात के सूचना पट पर मुनादी कराना आदी कराया जाना यह जो चपका दी जाएगी 12-14 जून तक यानि कि आपके जो आपका पंचयात ओफिस है वहाँ पर आभी तक यह चपका दी गई होग इसके बाद जिला पंचयात राज अधकारी कारयाले बिकासकं कारयाले में आवे दन पत्र जमा करने की 15 जून से 30 जून तक आपको आपको यह 30 जून से पहले पहले हर हलत में जमा कर देना है जिला पंच्याद राज अधकारी विकास खंड कार्याले में प्राप्त पत्रों को संबंद ग्राम पंच्याद को उवलब्द कराया जाना तो यह आप जैसे अपने गाउं में जमा करेंगे वह अपने विकास खंड बगेरे में उनसे उपर जहां जमा करेंगे एक जुलाई से छे जुलाई तक सभी भरे हुए फॉर्मों को वहां पहुंचा देंगे ग्राम पंचयाद में प्राप्त आबेदन पत्रों की मेरिट लिष्ट तैयार करना ग्राम पंचयाद की प्रसासनिक सिंथी के समक्ष बचारात प्रिस्तोस्त कर रिखिया जाना यारी कि उसकी मीटिंग मीटिंग वगएर है और मेरिट लिष्ट साथ जुलाई से 14 जुलाई के भीच आपकी जो है मेरिट लिष्ट की कॉपी आपके पंचयाद आफिस में चिपका दी जाएगी और इसके बाद चिला अध्यकारी की अध्यक्षता में गठे समिती द्वारा परीक् पर नर्गत किया जाना जो 22 से 24 जुलाई के बीच में आपको करना है यानि ये डेटर पूरी फिक्स कर दी गई है आपको किस तारीक में क्या करना है वह आप इसमें समझे अब देखते हैं आविदन की प्रिकिरिया बहुत जली जली देखते हैं निर्धारत आविदन पत्र प्रारूपे पर समझ सूचना अंकित कर ब्यत्तीवत रूप से अथ्वा रजिस्टर डाख से अपनी ग्राम पंचयाद विकास खंद कार्यालए जला पंचयाद राज यतकारी के कार्याले में निर्धारेक समय अब्द दिवी में अबलत कराया जाना समझे प्रिक्रिया को कैसे भरते हैं तो यह देखिए आविदित ग्राम का नाम आप जिस ग्राम में रहते हैं उसके लिए आप आविदन कर रहे हैं उसका यहां पर नाम लिखेंगे विकास खंड आपका जो लगता है वह यहां पर लिखेंगे और किस जनपत में हैं वह आप यहां पर लिखेंग अपना नाम लिखना है जो आवेदन कर रहा है अपने पिता जी का नाम लिखना है अपनी माता जी का नाम लिखना है जनमतिती लिखना है आपकी जो जनमतिती हाई स्कूल के अंग पत्र में दिखाई गई है यहाँ पे लिखेंगे अब आपको अपनी आयू जो है लिखना है चुकि एक जुलाई 2023 को कितने वर्स कितने महीने और टूटल कितने दिन हो चुके हैं यदि आप महिला है तो महिला लिखेंगे पूरोस है तो पूरोस लिखेंगे और आप किस स्रेणी से ब्लोंग करते हैं अन्सूचित जन जाती से पिशला बक से सामान से यहां पर अलाग अलाग है तो आप अलाग अलाग लिखेंगे अगर एक सा है तो एक सा दो वन लिखेंगे मोबाल नमबर एक ऐसा मौबाल नमबर जिस कुब पर अभी चुछालू हो आपका बंद नहां हो एसा मोबाइल नमबर देना है और सेक्षिक योगता है आपको क्रिम संख्या यहां डालका है एक दो तीन चार परीक्षा का नाम आपने कौन सी परीक्षा उत्रीड की है किस बोड से की है कौन से बिसाय आपने लिए थे आपका उस समय पूरांग क्या था प्रापतांग क्या किस रेणी में आप पास हुए है प्रतम दुतियतर्ति जितना जो भी है और आपको परसत कितना मिला था अब कई लोग ऐसे हैं जो परसत नहीं है उनको ग्रेड में मिला था तो आप इसी के नीचे ग्रेड भी लिख सकते हैं ए बी सी डी जो भी ग्रेड आपके होते हैं तो आपके पास O Level computer वगढ़ेर है वो भी आप इसमें लगा दे तो आपको जादा आपका benefit मिल सकता है आपको कार का अनभव एक नंभव करने का कोम वह वह कहीं यानि कि आपके घर में किसी की मिर्तियू COVID के दौरान हुई है तो वो है इस आवीदर को भर रहे हैं तो इसमें हां करेंगे, अगर नहीं है तो इसमें नहीं करना है और बाकी सब को छोड़ दिना है, यदि हां है तो आप फिर मिर्तक का नाम लिखेंगे, कौन मिर्तक थे और उनका आपसे संबंद क्या था पती पत्नी पुत्र विवाहत विदवा पित्री विदवा माता या जो भी आपका संबंद है वह आप लिखेंगे और उनकी मिर्तियू कब हुई थी वह लिखेंगे और इसके बाद आपकी रिपोर्ट कौन सी आई थी एंटीजन आटी पीसी इसके बाद आपको ये गुष्णा पत्र देना है प्रवांत किया जाता है मेरे द्वारा आवेदन में भरी गई सारी सूचना सत्त है मेरे द्वारा दीगी सूचना असत पाया जाने पर आवेदन अपूर पाय जाने पर मेरा प्राथना पर निरस्त किये जाने की दसामे मुझे कोई आपती नहीं होगी भरी गई सूचना के सम्मन्द दखस्तावेज सनलंगन है यानि की आपको जो सूचना यहां पर भरी गई है नाम से लेके सब कुछ आपको उसके दस्तावेज भी यहां लगाना है आब एदर करता अपना यहाँ पर हस्ताक्चर ज़रूर करेगा अगर हस्ताक्चर नहीं करेंगे तो आपको फार्म रिजयक्ट हो जाएगा आपको डेट भी जरूर से जरूर डालनी है इसक बाद यह उतना फार्म है आप पूरा फार्म लेके आप जाएगे आपको इतना form फाड़के और प्राप्त करता कि यहां पर हस्ताक्चर ओजाएंगे, महुर ओजाएंगे, नाम हो जाएगा, दिनांग हो जाएगे और आपको यह form दे दिया जाएगा बस इतना सा ही form है अगर आप जानना चाते हैं कि आपके विकास खंड में या आपके ग्राम में कितनी सीटे हैं उसके लिए एक लिश्ट दी गई है आप इस website पर जाएंगे यह जो website लिखी है इस पर इस पर पूरी लिश्ट दी गई है अगर आप लोग कहेंगे तो मैं इस लिश्ट का लिंक मैं अपने description में डाल दूँगा तो आप वहां से भी इसको download कर सकते हैं 92 page की लिश्ट है पूरी आपकी जो है कहां कहां पर बकैंसी निकली है हर गाओं में एक एक data entry operator होता है आपको मालूम है तो यह बहुत बड़ी लिश्ट है अगर आप लोग कहेंगे तो मैं इसका लिंक जो है उसमें डाल दूँगा और यदि आपको इस form से भरने से सम्मंदित कोई सवाल है कोई confusion है आपको तो आप मुझे comment box जरूर करें comment करें मैं आपके सवाल का जवाब देने के पूरी कोसिस करूँगा गलत form ना भरें उससे पहले आप एक बार वीडियो पूरा देखने के बाद ही आप form भरें मिलते हैं ऐसी किसी वीडियो में जब तक के लिए जैहन वंदे ब कर दो आप